नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम तिलक है और मेरे इस YouTube channel Tilak make vlogs में आप सभी का एक नए वीडियो के साथ स्वागत है। तो दोस्तों चलते हैं, आज आप लोग को बोरिया गेट दिखाते हैं, बोरिया गेट में क्या है और क्या-क्या यहाँ पे मिलता है। सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूं, अभी दिवाली का सीज़न आने वाला है, ठीक है। तो दिवाली में हर कोई चाहता है कि सस्ता में जो भी सामान मिल जाए या फिर कपड़े मिल जाए, ब्रांडेड कपड़े मिल जाए, जूते मिल जाए, तो घरेलू सामान भी आप लोग को चाहिए रहेगा, तो वो सब चीज़ आप लोग को एक ही जगह मिलेगा भिलाई बोरिया गेट में। भिलाई में बहुत सारे market है दोस्तों, आपका पावर हाउस market है और सुपेला market है और दुर्ग में आप लोग को इंदिरा market मिलेगा। उसी टाइप का एक बहुत ही ज़बरदस्त market है भिलाई का बोरिया गेट बाज़ार, जिसको BSP market भी बोलते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को बहुत ही अच्छे कपड़े मिलेंगे और घर का सामान, किचन का सामान और जो बहुत सारे जैसे लगते हैं जो जनरली अपने यूज़ होता है वो सारी चीज़ें, और मोबाइल से रिलेटेड हो गया, आपका साग सब्जी फल सब मिलेगा यहाँ पे। तो दिखाते हैं बोरिया गेट का बाज़ार, boriya gate Bhilai. So guys हम लोग आ गए हैं नेहरू नगर और ये नेहरू नगर गुरुद्वारा के जस्ट सामने वाला जो रोड है वो है, और हम लोग सीधा सीधा ओवर ब्रिज होते हुए जा रहे हैं। और सामने हम लोग को आप लोग को, मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ जो दिख रहा है वो सामने आप लोग को यहाँ पे सुनीति उद्यान मिलेगा। और ये सुनीति उद्यान से हम लोग को थोड़ा आगे जाके मुड़ना है, इधर से सामने सेक्टर टेन जाता है और यहाँ पे शायद एक्सीडेंट हो गया है, किसी का एक्सीडेंट हो गया है, वो अभी हुआ है। और हम लोग यहाँ से मुड़ेंगे, ठीक है। सामने आपको सेक्टर टेन पड़ेगा और यहाँ से हम लोग को मुड़ना है सीधा सीधा सेक्टर एरिया जाने के लिए। सेक्टर टू हम लोग को जाना है, सेक्टर टू में से थोड़ा सा मुड़ के आगे आगे जाने से मिलेगा हम लोग को। दोस्तों ये सिविल सेंटर है, सीधा रोड है, कहीं आप लोग को मुड़ना नहीं है, सीधा सीधा चलना है। अभी जब तक मैं ना बोलूँ तब तक आप लोग को कहीं नहीं मुड़ना है। तो दोस्तों सिविल सेंटर भी यहाँ का बहुत फेमस है और जनरली फूड के लिए बहुत ज़्यादा फेमस है। तो एक बार आप लोग सिविल सेंटर भी आना खाने के लिए या फिर घूमने के लिए रात में, रात का माहौल बहुत ही खूबसूरत रहता है। तो दोस्तों ये सेक्टर फाइव हम लोग आ गए और सीधा सीधा जा रहे हैं सेक्टर फोर की ओर बढ़ते हुए। और मैं बता रहा था दोस्तों यहाँ पे कपड़ा बहुत अच्छा मिलता है, जहाँ हम लोग जा रहे हैं आप लोग को लेके जा रहा हूँ मैं। और अभी क्या है, दिवाली का सीज़न है, प्लस अभी अभी भी गणपति जी का विसर्जन हुआ है और मतलब मान के चलो कि नवरात्रि की तैयारी कर रहे हैं यहाँ पे। आ, तो देख ही रहे हो, सजा ही रहे हैं। और दोस्तों ये हम लोग आ गए हैं सेक्टर थ्री। यहाँ पे लिखा हुआ देखना आप लोग को सामने देखना, लोगो लिखा होगा, ये सेक्टर थ्री लिखा हुआ है। यहाँ पे सीआरपीएफ का वो भी है, कैंप भी है। तो हम लोग यहाँ से ही सीधा सीधा जाएंगे। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता रहा था कि जनरली क्या है, हम लोग दिवाली का टाइम में ही ख़रीदते हैं सामान। तो कई बार क्या होता है, बहुत लोग ऐसे रहते हैं कि जो पहले ख़रीद लेते हैं, क्या है, थोड़ा सा अभी क्या है रेट थोड़ा सा सस्ता मिलेगा, फिर दिवाली जब सीज़न आ जाएगा तो फिर महंगा हो जाता है, एकदम दन से महंगा हो जाता है। तो क्या है, मिडिल क्लास फैमिली या फिर जो भी है उसमें थोड़ा सा देखना पड़ता है, घर में भी थोड़ा हाल चाल जो भी है। तो हम लोग उसी के लिए आप लोग को दिखाने जा रहे हैं। जो market है वो मस्त market है, कपड़े का market है, जूते चप्पल और किचन आइटम जो भी है मिलेगा, दाल चावल जो बहुत चीज़ें हैं यहाँ पे देखने के लिए। तो ये दोस्तों हम लोग आ गए हैं बोरिया गेट और ये सामने पार्किंग है, तो हम लोग पहले पहले अपना बाइक पार कर देते हैं। दोस्तों यहाँ पे दिवाली के टाइम में बहुत ज़्यादा भीड़ रहता है, तो मैं आउट सीजन में आया हूँ, मतलब दिवाली अभी लगा नहीं है, नवरात्रि लगने वाली है, अभी पितर पक्ष चल रहा है। तो यहाँ हम लोग बाइक पार्क कर दिए हैं। और दोस्तों ये सामने दिख रहा है इडली, यहाँ पे नाश्ता आप लोग कर सकते हो और अंदर भी बहुत सारे नाश्ता का वो है, दुकानें हैं। तो ये अंकल खा रहे हैं देखो। और ये दोस्तों मैं आप लोग को बता ही रहा था कि यहाँ पे बहुत सारे फलों का जो दुकान है वो लगा हुआ है। फल हो गया, आप लोग को बहुत सारे वैरायटी यहाँ पे मिल जाएगी फलों का। और सीधा सीधा चलते हैं हम लोग, आप लोग को फिर से दिखाएंगे क्या क्या है यहाँ पे। केला ही नज़र आ रहा है फल में सबसे ज़्यादा, और ये पपीता भी है दिख गया हम लोग को। और ये दोस्तों चड्डा है जो आप लोग पहनते हो रात में। और यहाँ पे मुरकू पापड़ भी मिल रहा है। तो आगे थोड़ा सा जल्दी चलते हैं क्योंकि मुझे लग रहा है कि आप लोग को ज़्यादा जो वो हो गया, क्या बोलते हैं, जल्दी। दोस्तों ये BSP market है और BSP वाले यहाँ सुबह ख़रीदारी बहुत धूमधाम से करते हैं, बहुत अच्छे तरीके से करते हैं और काफ़ी अच्छा market है ये। और ये दोस्तों लास्ट हो गया और फिर से स्टार्ट हम लोग चलते हैं। हाँ बताओ।
तो भैया किसी को भी जूता वगैरह चाहिए रहेगा तो भैया boriya gate market में आ जाइएगा।
हाँ।
मेरी दुकान सबसे लास्ट कॉर्नर में रखती है कपड़े लाइन में, और जूते मेरे पास तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये प्राइस तक ही है। देखो जैसे ये साढ़े तीन सौ रुपये के जूते मिलेंगे सर, ठीक। क्वालिटी भी अच्छी मिलेगी। जो अभी ऑनलाइन में अपना आठ सौ नौ सौ रुपये बिकती है, एकदम तीन सौ रुपये मात्र ना सर। क्वालिटी अच्छी मिलेगी। और जो एयर की है तेईस सौ रुपये बिकती है, उसकी ओरिजिनल उसकी कॉपी है सर, ये साढ़े तीन सौ रुपये। ये कैसे दिखला सकते हो ना, ये पूरे फ्लेक्सिबल सोल मिलेंगे इसके अंदर। जूते पूरे फ्लेक्सिबल मिलेंगे, अंदर से पूरी सिलाई मिलेंगे जूते, मतलब पूरा वॉशेबल है। मतलब तीन साढ़े तीन सौ रुपये पूरे कलेक्शन मिल जाएंगे सर आपको। आपको क्या कहीं जाना नहीं पड़ेगा, आपको सिर्फ बोरिया गेट में ही आना पड़ेगा सर। ठीक।
दुकान आपका नाम क्या है sir?
Vinayak shoes collection sir, Vinayak के नाम से आप पता करके मतलब लास्ट जगह पे कपड़े लाइन में आप आ जाओगे, आपको मेरी दुकान दिख जाएगी।
Vinayak sweet.
सुबह से दो बजे तक लगते हैं, सुबह पाँच बजे से दो बजे तक।
ठीक है, ठीक है, thank you.
ठीक ठीक, welcome.
तो दोस्तों जूता का तो आप लोग को रेट पता चल गया। यहाँ पे मैं आप लोग को फिर अब कपड़े का रेट बताता हूँ। ये वोगर है और ये दोस्तों तीन सौ, साढ़े तीन सौ की है, तो काफ़ी सस्ता है। आप कहीं भी जाओगे मॉल में देखोगे तो ये सात सौ, आठ सौ रुपये की आती है, है कि नहीं? तो काफ़ी अच्छा है। और जो ऊपर टंगी हुई है दोस्तों वो तीन सौ, ढाई सौ का शर्ट है, पाँच सौ का दो है। और दोस्तों ये जो है बेल्ट नज़र आ रही है वो डेढ़ सौ का है। मैं इनसे पूछा हूँ तो डेढ़ सौ से दो सौ देख देख के, क्वालिटी देख देख के तो आगे चलते हैं और आप लोग को दिखाते हैं। और दोस्तों ये डेनिम डेनिम शर्ट है और ऊपर वोगर भी है, जीन्स भी है। दोस्तों ये शर्ट का रेट है वो तीन सौ का है। और यहाँ पे आप जैसे आओगे तो, और ये भी ढाई सौ का ऊपर का है ये ये जो शर्ट है, टी शर्ट है और प्रीमियम क्वालिटी है, मान के चलो कि ये कलर वलर जाएगा ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ से भी मैं कपड़ा ख़रीदा हूँ तो अभी तक चल रहा है मेरा कपड़ा, वो रेड कलर का है, वो देख लीजिए। यहाँ आपको टी शर्ट मिल जाएगा और स्पोर्ट्स टी शर्ट या फिर जैसे सुबह घूमने के लिए पहनते हो उस टाइप का भी मिल जाएगा। ये थोड़ा सा इधर खाली नज़र आ रहा है आप लोग को, शायद मैं आउट सीजन में आया हूँ और प्लस मंगलवार को आया हूँ, तो मंगलवार को तो ये थोड़ा सा कम रहता है भीड़ भाड़। और ये दोस्तों ये कपड़ा मार्केट है, पूरा कपड़ा ही कपड़ा आप लोग को नज़र आएगा। जीन्स टी शर्ट जो एवरेज रेंज है, ज़्यादा रेट नहीं है, 600 से नीचे आप लोग को बहुत ही अच्छा अच्छा कपड़ा जीन्स मिल जाएगा। थोड़ा आगे चलते हैं लास्ट साइड, उसके बाद आप लोग को फिर से मैं उधर लेके जाऊंगा। देखो कितना प्यारा प्यारा कपड़ा आप लोग को पीस नज़र आ रहा होगा। दोस्तों सभी का रेट वही चार सौ, तीन सौ, ढाई सौ, डेढ़ सौ, कहीं जगह सौ रुपये में भी मिल रहा है। तो आप लोग जब आओगे तो बिल्कुल यहाँ से ख़रीदना बहुत ही अच्छा मार्केट है, कपड़े के लिए बहुत अच्छा बोलूँगा मैं। दुर्ग भिलाई रायपुर में एक अच्छा मार्केट है भिलाई में। तो बोरिया गेट बहुत नाम फेमस है, सुबह होता है, सुबह छः बजे से लग जाता है, शायद पाँच बजे से लग जाता है जहाँ तक, और ये दोपहर बारह एक बजे तक रहता है। इनसे मैं पूछ रहा हूँ कि शर्ट का रेट क्या है, तो भाई साहब बोल रहे हैं ये ढाई सौ का है और पाँच सौ का दो है, और अगर आप ज़्यादा लोगे तो कम भी पड़ जाएगा, ऐसा बोल रहा है। और देखो यहाँ से पूरा आप लोग को लंबा दिखा रहा हूँ, पूरा कपड़ा ही कपड़ा आप लोग को नज़र आ रहा है।
तो भाई साहब बहुत गौर से देख रहे हैं मुझे कि क्या कर रहे हैं ऐसा करके। तो ये बहुत सारी अच्छी अच्छी क्वालिटी की कपड़ा है और जीन्स है। दोस्तों जीन्स का रेट तो वैसे 600 के आसपास का है, तो 600 काफ़ी है। और उससे क्या है, अच्छा क्वालिटी का है तो थोड़ा सा कॉस्टली नज़र आ रहा है, बाकी लंबा चलेगा। जैसे होता है ना कभी हम लोग सस्ता में ले लेते हैं और उसका कलर निकल जाता है या फिर जल्दी डैमेज हो जाता है, उस टाइप का नहीं है यहाँ पे। बहुत ही अच्छा बता दिए हैं। और चलते हैं आगे, थोड़ा आप लोग को और भी चीज़ें दिखाते हैं। कपड़ा हो गया, तो ये बैग है दोस्तों, ये ढाई सौ का, तीन सौ का, छः सौ का देख देख के है। जो सामने दिख रहा है वो तीन सौ, साढ़े तीन सौ का है। और ये भी है, जनरली अपने यूज़ के लिए आप लोग बैग खरीद सकते हो यहाँ से, पॉकेट वाला या फिर टिफ़िन वाला जो भी है। और ये जूता चप्पल है दोस्तों, जूता चप्पल का बहुत सारा दुकान लगता है, जनरली ऐसा होता नहीं है। बाकी आज कम लगा है, आज दो ही तीन दुकानें लगी है। तो यहाँ पे थोड़ा सा धुंधला धुंधला वीडियो आ रहा है। ये भी यहाँ पे भी दुकान है और बड़ा बड़ा दुकान है। यहाँ पे बैग का दुकान है। दोस्तों थोड़ा आगे चलते हैं, आप लोग को दिखाते हैं। दोस्तों ये खाने पीने का सामान आप लोग को दिखा रहा हूँ मैं। यहाँ से थोड़ा सा ये देख लीजिए, यहाँ कपड़ा भी मिलता है, प्लस हर चीज़ यहाँ पे मिलता है आपको। जनरली यूज़ होता है, कैंची हो गया। यहाँ पे मैं कैंची ख़रीदने के लिए आया हूँ, तो कैंची यहाँ से ख़रीद लेता हूँ और थोड़ा सा आप लोग को भी दिखा देता हूँ कि यहाँ पे क्या क्या है। कैंची है और इधर दो दोस्तों फिर से मैं आप लोग को पीछे लेके चल रहा हूँ, ठीक है। तो इधर नाश्ता का सेंटर है, मान के चलो कि यहाँ खाना पीना आप लोग खा सकते हो। और यहाँ का पूरी सब्ज़ी बहुत ही बेस्ट लगता है। जो आंटी है ना, वहाँ का पूरी सब्ज़ी खाना कभी भी बहुत ही मस्त लगता है। मैं हमेशा जब भी आता हूँ, हमेशा वीडियो बनाने के लिए नहीं आता हूँ मैं यहाँ पे, कभी-कभी सामान ख़रीदने के लिए भी आता हूँ। और जनरली मंगलवार को ही आता हूँ यहाँ पे, और कम रहता है भीड़ भाड़ तो अच्छा से हो जाता है शॉपिंग। और ये स्टार्टिंग का दुकानें हैं, ये आपका इलेक्ट्रॉनिक सामान। मैं आप लोग को बता रहा था ना, दिवाली के समय है और आप लोग दिवाली में क्या है, बहुत सारे सामान चेंज करने रहते हैं, इलेक्ट्रॉनिक सामान और लाइट वगैरह लगाने रहते हैं। तो दोस्तों दिवाली के समय बहुत ज़्यादा यहाँ पे लाइट का दुकान लगती है, जूते का दुकान लगती है। तो ऑफ़र भी बहुत ज़्यादा रहता है कि तीन में चार ऐसा कुछ रहता है, दो में तीन, मतलब दो खरीदोगे तो एक फ्री मिलता है, ऐसा टाइप का रहता है।
तो ये आपका सेविंग का है, जिलेट और फेविक्विक, बहुत सारा आइटम दिख रहा है और चड्डी बनियान है, चड्डी बनियान का दुकान है। और ये आप लोग को कपड़े का दुकान है, चड्डा है और ये अपना टी शर्ट शर्ट नाइट वाला जो पहनते हैं वो है। तो जनरली आप लोग इंदिरा मार्केट और पावर हाउस मार्केट और यहाँ सुपेला मार्केट घूमे होंगे, उसी टाइप का इसको भी मान के चलो कि ये भी अच्छा मार्केट है। बट यहाँ पे ना प्रीमियम क्वालिटी की सामान मिलती है, क्योंकि BSP का मार्केट है ये। BSP जस्ट बगल में आपको BSP का वो मिल जाएगा, बोरिया गेट जिसको बोलते हैं, गेट ही है उसका, BSP गेट ही है। और दोस्तों ये BSP वालों का जूता है, आप लोग भी खरीद सकते हैं उसको और यूज़ कर सकते हो, डेली यूज़ करते हो। काफ़ी लंबे समय तक चलने वाला ये जूता है, बड़े पापा के पास है, तो एक साल डेढ़ साल चल जाता है ये। काफ़ी मजबूत होता है, एकदम लोहे टाइप का, दिखने में ही दिख रहा है मोटा मोटा, तो वज़न भी होता है, बहुत ज़्यादा वज़न होता है। आपको ये देखो, अब मैं आप लोग को वो दिखा रहा हूँ मसाले का आइटम। और थोड़ा आगे चलते हैं दोस्तों, आगे भी देखते हैं, आप लोग को दिखाते हैं क्या है। सिर्फ कपड़ा कपड़ा हो गया, अब आगे भी आप लोग को दिखाते हैं क्या है। ये जनरली आप लोग घर में जो यूज़ करते हो सामान, जैसे दाल चावल हो गया या फिर छुहारा जो भी है, वैसे खाने का बहुत ज़्यादा वो रहता है, सबसे ज़्यादा मैं ढूंढता हूँ खाने का सामान। ये दुकान बनियान का दुकान है और ये हमसे पूछ रहे हैं आप क्या कर रहे हो ऐसा करके, तो भाई साहब हम बता दिए हैं कि हम यूट्यूबर हैं और यहाँ पे वीडियो बना रहे हैं। तो बोल रहे हैं अच्छे से बनाओ, दिवाली का टाइम है, हम लोग का मार्केटिंग को थोड़ा सा बढ़ाओ ऐसा करके ये बोल रहे हैं। तो चलते हैं दोस्तों। देखो खाने पीने का सामान मैं आप लोग को बोल रहा था, तो दोस्तों सबसे अच्छी बात यहाँ पे आप लोग को मसाला भी मिल जाएगा, और जैसे अंजीर है, छुहारा है, काजू बादाम वगैरह वगैरह सब यहाँ पे मिल जाएगा। और ये दाल से रिलेटेड सामान, मतलब किचन से रिलेटेड सामान जो होता है, मसाला हो गया, दाल हो गया, देखो क्या क्या है मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ। बहुत सारे अलग-अलग क्वालिटी के दाल हैं, चना है, और जो घर में यूज़ होता है दोस्तों सूखा सामान जिसको बोलते हैं, और गेहूं है, गेहूं भी आपसे यहाँ से ख़रीद सकते हो। तो मान के चलो घर में जो भी यूज़ होता है जनरली अपने सुबह से शाम तक जो यूज़ होता है ऐसा बोल सकते हो, वो यहाँ सब चीज़ मिलेगा आप लोग को।
देख लो, ये सोयाबीन का बड़ी है और ये गेहूँ है, राजमा बगल में दिख रहा है, ये काला वाला राजमा दिख रहा है, चना है, हरा चना है, मतलब मटर, हरा मटर भी दिख रहा है और तेल का पैकेट भी दिख रहा है यहाँ पे, मतलब तेल भी आप लोग यहाँ पे पैकेट में मिल जाएगा। सुबह सुबह लगता है दोस्तों, आप लोग यहाँ पे आओ, ख़रीदारी करे हो और सस्ता सामान लेके जाओ। सस्ता है दोस्तों यहाँ पे, मैं जनरली यहीं से ख़रीदता हूँ सामान, तो काफ़ी। और दोस्तों आगे मैं आप लोग को लेके चलता हूँ, थोड़ा सा दिखाता हूँ। ये दोस्तों लास्ट का एंडिंग है और जो बता रहे थे कि जूता यहाँ पे है, वो जूता का जो लाइन है वो यहीं पे है, यही है, यही जूता का लाइन है, यहीं पे लगता है जूता पूरा लाइन से। बट आज नहीं लगा है क्योंकि आउट सीजन चल रहा है अभी, अभी आने वाला दिवाली है, दिवाली के टाइम में लगेगा पूरा खचाखच लगता है, जूता ही जूता नज़र आएगा आप लोग को। तो अभी सर एक दो ही दुकान लगा है क्योंकि अभी पितर पक्ष चल रहा है, जस्ट पितर पक्ष ही आएगा, मतलब ख़त्म हो जाएगा, नवरात्रि जैसे लग जाएगा तो फिर बहुत ज़्यादा यहाँ पे दुकानें लगना स्टार्ट हो जाएगा। और देखो दोस्तों बहुत अच्छा अच्छा कपड़ा मिल रहा है यहाँ पे। तो कई लोग को क्या रहता है, रेट का तो वो नहीं रहता, इशू नहीं रहता है कि इतना हमको ख़रीदना है, इतने में ख़रीदना है, ऐसा कुछ भी नहीं रहता है। मैं आप लोग को पहले दिखाया हूँ, ये जूता यहीं पे है। और ये दो तीन दुकान है जूते का, जो फ्रंट में दिखाया था वो और ये। और मैं बता रहा था दोस्तों, कई लोग को रेट का इशू नहीं रहता है। और इसे वो मिक्सचर दिख रहा है। खाने के लिए मैं शौकीन हूँ खाना। बहुत लोग ऐसा बोलते हैं कि आप फूड व्लॉगिंग भी करो, थोड़ा सा क्या है बोलने में मुझको थोड़ा सा परेशानी होता है, सामने पब्लिक लोग के साथ थोड़ा घुल मिलने में थोड़ा सा नर्वस फील होता है, इसलिए मैं ऐसी वीडियो बना देता हूँ। थोड़ा सा नर्वस फील होता है, अच्छा ही लगता है। वो थोड़ा सा टाइम लगे वो सब चीज़ सीखने में। अभी अभी मेरा दस हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट हुआ है, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा उसको सीखने के लिए, देखने के लिए। और दोस्तों ये मसाले का दुकान है, यहाँ से मैं मसाला ख़रीद रहा हूँ, हल्दी मिर्ची और एक दो आइटम और ख़रीदूँगा। तो अच्छी बात है ये, अपने को जो घर का है वो पूरा सामान यहाँ पर ए टू जेड मिल जाएगा आप लोग को, मतलब आपको कहीं नहीं जाना पड़ेगा, ना ही सुपर बाज़ार जाना पड़ेगा। मतलब एक मान के चलो कि एक दिवाली का शॉपिंग भी आप यहाँ से कर सकते हो। अच्छी मार्केट है, जिस टाइप का ये मार्केट है। आप लोग को सुबह सुबह अगर सामान भी नहीं खरीदना है तो आप लोग सुबह सुबह यहाँ पे घूमने के लिए भी आ सकते हो, घूम के आप लोग जा सकते हो, नाश्ता करने के लिए भी आ सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि सामान ही ख़रीदना है।
तो अच्छी बात है। और दोस्तों ये किचन का सामान, ये किचन बोलता हूँ, बाथरूम का सामान जो आप लोग डेली यूज़ करते हो, ये क्या क्या है देखो, ब्रश है, झाड़ू है और बर्तन धोने का ब्रश है, कपड़ा धोने का ब्रश है और वो कपड़ा टांगने का है। ये झाड़ू दोस्तों सौ रुपये की है। मैं यहाँ पे यहाँ पे एक झाड़ू ले रहा हूँ, इनसे पूछ रहा हूँ कितने का है, तो सौ रुपये बोल रहा है। तो आगे और चले कि बस हो गया, चलते हैं थोड़ा सा और एक दो मिनट, फिर आप लोग को अगले वीडियो में मैं इंदिरा मार्केट दिखाऊंगा। इंदिरा मार्केट का बहुत अच्छा मार्केट वहाँ भी है। तो ये दोस्तों लास्ट है और ये विक्की भैया का दुकान। चलते हैं विक्की भैया का दुकान, आ, जो इलेक्ट्रॉनिक और मोबाइल एसोसिएशन जो मिलता है, मोबाइल से रिलेटेड सामान मिलता है। ये ये सामने जो दिख रहे हो, ये जस्ट बगल में विक्की भैया का दुकान है। मैं यहीं से पूरा सामान ख़रीदता हूँ, यहीं से पूरा सामान ख़रीदता हूँ। मोबाइल से जो भी है, हेडफोन हो गया और मोबाइल रखने का हो गया, स्टैंड हो गया, जो भी है वगैरह वगैरह सब मैं यहीं से ख़रीदता हूँ। तो काफ़ी अच्छी बात है। और ये विक्की भैया हैं, मैं आप लोग को दिखाता हूँ विक्की भैया का थोड़ा सा स्माइल कैसे करते हैं। ये जनरली आपका पैर रखने का है, क्या बोलते हैं मुझे भी नहीं है ना, नाम याम या याद नहीं है, नाम शायद पैरदानी बोलते हैं उसको। तो दोस्तों लास्ट हम लोग को आप लोग को दिखा रहा हूँ जो मोबाइल हेडफोन है और कवर है, प्लस रखने का मोबाइल स्टैंड, जो रील्स वील्स वगैरह बनाते हो ना, ये सब्जी दिख रहे हो यहाँ पे, सब्जी भी आप लोग खरीद सकते हो। मतलब मान के चलो सब चीज़ यहाँ पे मिलेगा दोस्तों, सुबह से शाम तक जो हम लोग को यूज़ करते रहते हैं वो सब दिखा दिया हूँ मैं। तो आप लोग आओ यहाँ पे और शॉपिंग करो मस्त। और ये दोस्तों 500 का दो शर्ट है और शायद जीन्स 600 का दो है या फिर 500 का तीन है जहाँ तक ये शर्ट। ये विक्की भैया, चलो मिल ले तो इससे।